हेलो स्टूडेंट, आज की इम्पोर्टेंट सेशन में आप सभी का स्वागत है। तो स्टूडेंट्स, आज हम पढ़ने वाले हैं RTE act 2009 के बारे में, जिसको हम लोग बोलते हैं Right to Education, मतलब शिक्षा का अधिकार अधिनियम। तो आज हम पढ़ेंगे शिक्षा का अधिकार अधिनियम क्यों आया था, इसको क्यों बनाने की ज़रूरत पड़ी थी और इसका क्या उपयोग था, और इससे आने वाले क्वेश्चन को भी हम लोग देखेंगे। तो चलिए देर न करते हुए वीडियो को शुरू करते हैं और देखते हैं आज की थ्योरी में हम क्या लाए हैं। तो देखिए, जो शिक्षा का अधिकार अधिनियम है उसका जो निर्माण वर्ष है 2009 में है। यह 4 अगस्त 2009 को बनाया गया था, लेकिन यह लागू किया गया था 1 अप्रैल 2010 को, पूरे भारत में यह लागू कर दिया गया था। लेकिन जब यह लागू हुआ, हुआ था तो उस समय जम्मू कश्मीर में इसको लागू नहीं किया गया था। यह 2019 में 31 अक्टूबर 2019 को यह जम्मू कश्मीर में लागू किया गया था, क्योंकि 31 अक्टूबर 2019 को ही जम्मू कश्मीर एक यूनियन टेरिटरी के रूप में भारत में शामिल हुआ था। फिर आगे क्या है, इसका इतिहास ये है कि यह दिसंबर 2002 में अनुच्छेद 21 ए के धारा 3 के माध्यम से छियासीवां संविधान संशोधन विधेयक में 6 से लेकर 14 वर्ष के सभी बच्चों को मुफ्त और अनिवार्य शिक्षा के बारे में बात करता है। देखिए, पहला क्वेश्चन हमारा यही है कि यह किस अनुच्छेद के द्वारा किया गया था, तो अनुच्छेद 21 ए में कौन सा संशोधन हुआ था, तो छियासीवां संविधान संशोधन हुआ था। और तीसरा क्वेश्चन यह है कि यह कितने से कितने वर्ष के बच्चों के लिए होता है, तो जैसा कि हम जानते हैं यह 6 से लेकर 14 वर्ष के बच्चों के लिए होता है। तो यह विधेयक महत्वपूर्ण क्यों है? देखिए, इसमें क्या होता है कि निःशुल्क और अनिवार्य शिक्षा के बारे में बात की गई है। शिक्षा का कानूनी अधिकार बच्चों को मिला था। इससे क्या हुआ था, जितने भी इलाके थे, जितने भी गांव थे, उसमें एक स्कूल का प्रावधान किया गया था कि हर गांव में एक स्कूल होना ही चाहिए। इसमें क्या कहा गया था कि जो 6 से लेकर 14 वर्ष के जो बच्चे होते हैं उनको नौकरी में नहीं लगा सकते हैं आप, जैसे कि वो किसी ढाबे पे काम नहीं कर सकते हैं, कि किसी के यहाँ मजदूरी नहीं कर सकते हैं। तो ये उनको अधिकार प्राप्त हुआ था शिक्षा के अधिकार अधिनियम 2009 के अनुसार। आगे देख लेते हैं, कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं, इसको हम लोग देख लेते हैं। देखिए, जो शिक्षा का अधिकार अधिनियम था उसमें क्या था, जो प्राथमिक स्तर में जो कक्षा में जो बच्चे होते हैं और जो छात्र का अनुपात होता है वो 30 संबंध 1 का होता है। यह एग्जाम में कई बार पूछ चुका है कि जो अनुपात होता है वो 30 संबंध 1 का होता है। इसका मतलब 30 छात्र पे एक शिक्षक, जो छात्र की जो संख्या होगी वो 30 होगी और जो शिक्षक की संख्या होगी वो 1 होगी। और एक सप्ताह में न्यूनतम 45 घंटे कार्य करने के लिए दिया गया है। यहाँ पे देख लीजिएगा ध्यान से कि एक सप्ताह की बात किया हुआ है, मतलब एक टीचर को एक सप्ताह में 45 घंटे तो पढ़ाना ही होगा। अगला देख लेते हैं, प्राथमिक स्तर पे जो शैक्षिक घंटा होता है वो कितना होता है। देखिए, 800 घंटे पढ़ाना है हमें 200 दिन में, मतलब अगर 365 दिन का एक वर्ष होता है तो उसमें से 200 दिन पढ़ाने होंगे और 800 घंटे। इसका मतलब ये है कि एक जो अध्यापक है उसको प्रतिदिन 4 घंटे पढ़ाना होगा। अगर एक अध्यापक 4 दिन पढ़ाता है और वह 200 दिन तक पढ़ाता है तो वो बराबर हो जाएगा 800 घंटे के। आगे देख लेते हैं, देखिए RTE 2009 में एसएमसी दिया गया है, मतलब स्कूल मैनेजमेंट कमेटी के बारे में दिया गया है। कभी-कभी इस एसएमसी का फुल फॉर्म पूछ लेता है, उसका मतलब होता है स्कूल मैनेजमेंट कमेटी। इसके जो अध्यक्ष होते हैं वो बच्चों के अभिभावक होते हैं, मतलब जो बच्चे पढ़ रहे हैं स्कूल में उसके ही अध्याप जो अभिभावक होते हैं वही इसके सदस्य होते हैं। इनमें कुल 16 सदस्य होते हैं। और क्या है, जो RTE 2009 है उसके अनुसार जो उच्च उच्च जो प्राथमिक स्तर है वहाँ क्या होता है, 6 से 8 के लिए जो शिक्षक और छात्र का अनुपात होता है वो होता है पैंतीस अनुपात एक। वहीं अगर हम लोग प्राथमिक की बात करें तो वहाँ क्या था, तीस अनुपात एक था वहाँ पे। तो लेकिन यहाँ पे क्या है, यहाँ पे आपका है पैंतीस अनुपात एक, क्योंकि ये हम लोग उच्च प्राइमरी की बात कर रहे हैं। आगे देख लेते हैं, जो उच्च प्राइमरी स्तर पे है वहाँ पे क्या है, शैक्षिक घंटे और कार्य दिवस एक हज़ार घंटे तक हमें पढ़ाना है और 220 दिन तक, जबकि हमने प्राथमिक में पढ़ा हुआ था कि वहाँ 800 घंटे पढ़ाना है और 200 दिन तक पढ़ाना है। उच्च प्राथमिक स्तर में जो एक अध्यापक होता है वहाँ साढ़े चार घंटा पढ़ाना होता है, उसको मैक्सिमम उसको साढ़े चार घंटे पढ़ाने होंगे। वहीं अगर हम लोग प्राथमिक की बात करें तो जैसा कि हम लोग पढ़ चुके हैं कि जो प्राथमिक स्तर का जो एक अध्यापक होता है उसको चार घंटे पढ़ाना आवश्यक है। आगे देख लेते हैं हम लोग, एक विद्यालय में अगर 240 बच्चे हैं तो वहाँ जो अध्यापक जो संख्या होगी वो छः हो जाती है। हमने पढ़ा हुआ है कि जो प्राथमिक स्तर पे अध्यापक और बच्चों की जो संख्या होती है वो तीस रेशियो वन में होता है, लेकिन यहाँ पे अगर बच्चे 240 से अधिक हैं तो वहाँ पे सिक्स अध्यापक होंगे। इसका मतलब है अगर हम लोग इसको सॉल्व करेंगे तो ये आएगा कि एक शिक्षक पे 40 बच्चे। जैसा कि नीचे दिया गया है कि एक से लेकर आठ तक यदि प्रवेश 200 से अधिक है, अगर स्कूल में 200 से अधिक बच्चे हैं तो वहाँ जो शिक्षक का अनुपात है, छात्र का अनुपात है वो चालीस अनुपात एक हो जाता है। देखिए Right to Education में ही बात किया गया है, जो प्राइमेट जो प्राइवेट स्कूल संस्थान है उसमें 25 परसेंट जो सीटें हैं वो निर्धन विद्यार्थियों के लिए आरक्षित किए गए हैं। तो क्वेश्चन पूछता है कि कितने परसेंट जो सीटें हैं वो गरीब बच्चों के लिए है, तो हम लोग बोलेंगे 25 परसेंट जो है गरीब बच्चों के लिए सीटें आरक्षित होती हैं प्राइवेट स्कूलों में। वहीं अगर आगे देख लेते हैं, जो एक से लेकर पाँच तक के जो विद्यार्थी होते हैं उनके विद्यालय की जो दूरी होती है वो एक किलोमीटर होती है। जैसा कि अगर आप लोग ध्यान दिए होंगे तो हर गांव में एक स्कूल होता है, लगभग हर गांव में एक स्कूल होता ही है, प्राथमिक विद्यालय होता है। जबकि वहीं दो तीन गाँव को मिला के एक मिडिल स्कूल होता है, मतलब उच्च प्राइमरी स्तर हो, का स्कूल होता है। सिक्स से लेके एट हेतु तीन किलोमीटर दूरी होनी चाहिए जो विद्यालय होता है। जो सिक्स जो सिक्स से लेके जो एट तक की विद्यालय होती है उस उसकी जो मैक्सिमम दूरी है वो तीन किलोमीटर होना चाहिए, और जो प्राथमिक विद्यालय होता है उसकी मैक्सिमम जो दूरी होती है वो एक किलो किलोमीटर होनी चाहिए। आगे देख लेते हैं हम लोग, देखिए, अगला R T R T E दो हज़ार नौ में दिया हुआ हुआ था कि जो शिक्षक होते हैं वो प्राइवेट ट्यूशन नहीं पढ़ा सकते हैं। यह किस धारा में है? तो यह धारा 28 में है। हम लोग धारा को याद कर लेंगे क्योंकि क्वेश्चन यहीं से पूछता है। हम सभी को पता रहता है कि जो सरकारी जो शिक्षक होता है वो कोचिंग नहीं पढ़ा सकता है, लेकिन क्वेश्चन ये पूछता है कि यह RTE 2009 के किस धारा में वर्णित है, तो हम लोग बोलेंगे अट्ठाईसवें धारा में वर्णित है। आगे देख लेते हैं जो जो छात्र और शिक्षक का जो अनुपात होता है वह धारा 25 में दिया गया है, इसको भी हम लोग याद रखेंगे। जो जो छात्र और शिक्षक का जो अनुपात है, मतलब जो प्राइमरी में है वो तीस अनुपात एक है और जो मिडिल में है वो पैंतीस अनुपात एक का है। और अगर बच्चे जो है दो सौ चालीस से अगर अधिक है, मतलब दो सौ से अगर अधिक है तो चालीस संबंधी एक का अनुपात हो जाता है, तो वो धारा पच्चीस में आपका वर्णित है। देखिए, जब भी हम लोग शिक्षक और छात्र के बात अनुपात के बारे में बात करते हैं तो उसमें हम लोग प्रिंसिपल को काउंट नहीं करते हैं। ये आपके लिए इंपॉर्टेंट हो सकता है क्वेश्चन की प्रिंसिपल को मिला के शिक्षक एक होना चाहिए तीस बच्चों पे या फिर पैंतीस बच्चों पे, कि प्रिंसिपल को छोड़ के। तो हमेशा याद रखना है कि प्रिंसिपल इसमें शामिल नहीं होता है इस काउंटिंग में। वहीं अगर बात करते हैं आरटीई का पूरा नाम क्या है, निःशुल्क और अनिवार्य बाल शिक्षा का अधिकार। शिक्षा का अधिकार इसका फुल फॉर्म है, शिक्षा का अधिकार अधिनियम 2009। तो चलिए हम लोग कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन के बारे में बात कर लेते हैं जो प्रीवियस ईयर में पूछ चुके हैं। तो हमारा पहला क्वेश्चन है, हाँ, आरटीई 2009 के अनुसार एक शैक्षणिक वर्ष में कक्षा एक से पाँच में कार्य दिवसों व शिक्षक घं-, शिक्षण घंटों की न्यूनतम संख्या कितनी है? तो जैसा कि हम लोगों ने पढ़ा है कि जो प्राथमिक स्तर में होता है वो कार्य दिवसों और शिक्षक घंटों की जो संख्या होती है वो क्या होता है, 200 जो होते हैं वो कार्य होते हैं और 800 जो होते हैं वो घंटे होते हैं। तो हमारा ऑप्शन नंबर फोर आपका सही है, क्योंकि यहाँ पे दिया है 200 कार्य दिवस और 800 घंटे। अगर वहीं उच्च प्राथमिक की बात करें तो हम लोग बात करते हैं उच्च प्राथमिक की, तो वहाँ क्या होता है 220 होते हैं, 220 घंटे होते हैं और एक हज़ार दो सौ बीस कार्य दिवस होते हैं और एक हज़ार आपके घंटे होते हैं। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। क्वेश्चन नंबर टू हमारा है, शिक्षा का अधिकार अधिनियम 2009 की किस धारा में उल्लेखित है कि सरकारी शिक्षक के द्वारा प्राइवेट ट्यूशन नहीं कराई जाएगी? देखिए यहाँ प्राइवेट ट्यूशन के बारे में बात किया गया है, तो हम लोगों ने पहले ही पढ़ा हुआ है कि जो धारा 28 है वहाँ पे क्या है, प्राइवेट ट्यूशन पढ़ाना मना किया गया है शिक्षा के अधिकार अधिनियम 2009 के अनुसार। अगला देख लेते हैं क्वेश्चन नंबर थ्री हमारा है, आरटीई 2009 के अनुसार शिक्षक हेतु न्यूनतम प्रति सप्ताह कार्य घंटे, एक सप्ताह में एक शिक्षक को कितना पढ़ाना है? तो ऑप्शन है चालीस घंटे, पैंतालीस घंटे, पचास घंटे, तिरालीस घंटे। देखिए ये एक ये क्वेश्चन जो है वो यूपी टेट में एक बार पूछ चुका है, तो आपका जो राइट ऑप्शन होगा वो होगा ऑप्शन नंबर बी, पैंतालीस घंटे। मतलब एक शिक्षक को एक सप्ताह में पैंतालीस घंटे तो पढ़ाना ही चाहिए। आगे देख लेते हैं क्वेश्चन नंबर फोर, शिक्षा के अधिकार अधिनियम द्वारा गरीब बच्चों के लिए निजी विद्यालयों में कितने प्रतिशत सीटें आरक्षित की गई है? तो जैसा कि हम लोगों ने पढ़ा हुआ है कि यह 25% सीट जो है वो गरीब विद्यार्थियों के लिए आरक्षित करने की बात करता है, इसलिए 25% पे हम लोग टिक करेंगे।
आगे देख लेते हैं क्वेश्चन नंबर फाइव, भारतीय संविधान में शिक्षा की सूची का विषय है। देखिए जो शिक्षा है वो क्या है, शिक्षा जो है सातवीं अनुसूची का विषय है। सातवीं अनुसूची में यह दिया गया है। तो सातवीं अनुसूची में क्या है, सातवीं अनुसूची के तीन भागों में बांटा गया, संघ सूची, राज्य सूची और समवर्ती सूची, तीन सूची में बांटा गया है। लेकिन जो शिक्षा है वह समवर्ती सूची का विषय है। समवर्ती सूची में जितने भी विषय होते हैं उस पर संघ भी मतलब केंद्र भी कानून बना सकता है और राज्य भी कानून बना सकता है। इसलिए जो शिक्षा है उस पर दोनों कानून बना सकते हैं, इसलिए वह समवर्ती सूची में रखा गया है। तो ये तो था आज का वीडियो। आज के वीडियो में हम लोगों ने पूरे आर आर टी ई को कवर किया गया है, किया है और जितने भी क्वेश्चन इससे बन सकते हैं उसको हमने सॉल्व किया है। तो आज की वीडियो आपको कैसा लगा ज़रूर बताइएगा। तो मिलते हैं किसी और वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।